हल्दी इस कहानी का मतलब हिंदी में समझाऊंगी हल्दी इस मतलब हल्दी का Adventure means कोई भी साहसिक कारे करना या कोई ऐसा काम करना जो हम अपनी आम जिंदगी में नहीं करते हैं चलिए जानते हैं इस कहानी से हल्दी ने ऐसा क्या किया एक सुबह जब हल्दी स्कूल की तरफ जा रही थी तो वो एक चिराफ से मिली चिराफ वोर बिग ग्लासेज एंड हेल अबुक इन हिस हैंड चिराफ ने बड़ा सा चश्मा लगाया हुआ था और एक किताब अपने हाथों में पकड़ी हुई थी जिराफ मुस्कुराया और बोला गुट मौनिंग हल्दी हल्दी लुक्ट अप एट हिम हल्दी ने उपर उठकर उसकी तरफ देखा I am sorry to stir she said but I have never met a जिराफ like you मैं घूरने के लिए माफी चाती हूँ पर मैंने आज तक तुम जैसा जिराफ कभी नहीं देखा My name is Smiley said the जिराफ जिराफ ने कहा मेरा नाम Smiley है Whenever you see me you will smile जब भी तुम मुझे देखोगी तुम मुस्कुराओगी हल्दी वोस सर्प्राइस and happy too हल्दी आश्चारच्चकी तोर हैरान थी और खुश भी थी Then she remembered that she would be late for school अब उसे याद आया कि वो school के लिए late हो रही थी So she said to the जिराफ I would love to talk to you but I must rush to school or I will be late उसने जिराफ से कहा कि मुझे तुम से बात करके बहुत अच्छा लगेगा पर अभी मुझे school जाना चाहिए वरना मैं लेट हो जाऊंगी The जिराफ सेट Not if you ride on my back जिराफ ने कहा अगर तुम मेरी पीट पर बैठ जाओ तो तुम लेट नहीं होगी If you climb on my back I will run so fast that you will feel you are flying to school अगर तुम मेरी पीट पर बैठ जाओ तो मैं इतना तेज दोड़ूंगा तुम्हें ऐसा लगेगा जैसे कि तुम उड़कर स्कूल पहुच गई हो Do you go to school every day? क्या तुम रोज स्कूल जाती हो? Yes Seth Haldi Haldi ने का हाँ मैं रोज स्कूल जाती हूं I go to school on Mondays Tuesdays Wednesdays Thursdays and Fridays मैं Monday को Tuesday को Wednesday को Thursday को Friday को स्कूल जाती हूं On Saturdays I play games at school और Saturdays को मैं अपने स्कूल में गेम खेलती हूं What do you do in school? आस्ती चिराफ चिराफ ने पूछा तुम स्कूल में क्या करती हो? I learn about the stars, the trees, the birds and the animals Haldi ने का मैं तारों के बारे में, पेड़ों के बारे में, पक्षियों के बारे में और चानवरों के बारे में सीखती हूं That is good Said the चिराफ चिराफ ने का है यह तो बहुत अच्छी बात है I love books too मुझे भी किताबे बहुत पसंद है They are lots of fun किताबे पढ़ने में बहुत मज़ा आता है Now jump on my back चलो अब मेरी पीट पर पैट जाओ I will take you to school मैं तुमें school ले चलूंगा Haldi then jumped on the giraffe's back Haldi अब जिराफ की back पर, पीट पर jump करके चड़ गई And found that she could see so many things from the top और वो जिराफ की पीट पर से बहुत सारी चीज़े देख पा रही थी And before she knew it, she had reached the school playground और इससे पहले की वो कुछ समझ पाती वो अपने school के खेल के मैदान में पहुची She climbed down अब वो जिराफ की पीट से उतर गई Then she turned back to thank the giraffe She found that he had gone away जब वो जिराफ को शुक्रिया कहने के लिए पीछे मुड़ी तो उसने देखा जिराफ तो उच्छा चुका था Oh, Haldi thought What a wonderful adventure I have had Haldi ने सोचा अरे वाह, एकना मज़िदार adventure था इस कहानी में adventure क्या था Adventure था जब Haldi जिराफ की पीट पर पैट कर school पहुंची Thank you friends, if you like the video then please subscribe to my channel Learning Tools, अगर आपको video पसंद आई हो तो मेरे channel Learning Tools को subscribe करे Thank you